हेलो एवरीवन, exam review में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे EPFO में जो एसएसए की जो वैकेंसी निकली है उसके बारे में। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। एसएसए क्या है? सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट, जो कि ग्रुप सी की पोस्ट है हमारी। इसमें जो आपकी सैलरी रहेगी वो पे स्केल रहेगा लेवल फाइव, उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर ninety two thousand two three hundred तक आपकी रहेगी सैलरी। ठीक है, इन एडिशन वगैरह जो अलाउंसेज होंगे वो अलग है। ठीक है, एज पर रूल्स। ठीक है, आपका एग्जामिनेशन डेट एप्लीकेशन सत्ताईस मार्च से शुरू हो चुका है और छब्बीस अप्रैल लास्ट डेट है। ठीक है, अब बात करते हैं कि जैसे कि सोशल सिक्योरिटी की फ़ीस वगैरह ऑनलाइन मोड है, केवल ओनली फ़ी वेबल है ना, ऑनलाइन मोड से आप पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, और सभी कैटेगरी के लिए सात सौ रुपये है। ठीक है, एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी और फीमेल कैंडिडेट के लिए, मतलब फीमेल कैंडिडेट यहाँ पे वही होगा, या कोई भी कैंडिडेट और फीमेल या जनरल से हो या ओबीसी हो या एस सी एस टी से हो। ठीक है, और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है। ठीक है, अब बात करते हैं duration of the correction in the application of online mode. जो भी आप करेक्शन कर सकते हैं वो सत्ताईस अप्रैल से लेकर अट्ठाईस अप्रैल को करेंगे। मतलब इसका कहने का मतलब है सत्ताईस और अट्ठाईस अप्रैल को आपका पोर्टल खुलेगा। अगर आपने कोई मिस्टेक कर दी है किसी भी तरीके की, है ना, तो आप उसको एडिट कर सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं अप्लाई करने के, ये दो दो लिंक है, आप इससे जाके अप्लाई कर सकते हैं। मैं दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अब बात करते हैं इसकी स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की। एग्जामिनेशन किस मतलब किस हिसाब से क्या, क्या होगा। देखो, इसके दो स्टेजेस होंगे। स्टेज वन में आपका सीबीटी एग्जामिनेशन होगा, जिसका syllabus मैं discuss कर दूंगा दूसरी वीडियो में, है ना, उसके लिए स्पेशल वीडियो बना दूंगा आपके लिए। ठीक है, दूसरा स्टेज जो होगा हमारा कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होगा, जो कि फेज़ टू का होगा, और कंप्यूटर डेटा एंट्री टेस्ट होगा। मेन चीज़ है इसमें जो टाइपिंग टेस्ट है उसके रिकॉर्डिंग में इसके पैरामीटर्स मैं आगे वीडियो में बताता हूँ। ठीक है, बात कर लेते हैं वैकेंसी की। जो टोटल वैकेंसी है हमारी, टोटल वैकेंसी हमारी पड़ेगी छब्बीस सौ चौहत्तर वैकेंसी है हमारी टोटल। ठीक है, और जो भी अदर कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो भी रिलैक्सेशन मिलता है वो सब है ही इसमें। ठीक है, बात कर लेते हैं किस किस स्टेट में है। लगभग ये रीजन वाइज है, रीजन में स्टेट वाइज है। ठीक है, अब जैसे कि दिल्ली रीजन में दिल्ली में होगा, अब जैसे कि उड़ीसा में उड़ीसा में, तो कुछ एक ओवरऑल एक जनरल आपको बता देता हूँ कि सबसे ज़्यादा कम है, सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, one twenty, two hundred, two hundred, two hundred and four hundred. सबसे ज़्यादा ये तमिलनाडु रीजन में, ठीक है, जो कि है फोर हंड्रेड सिक्सटीन वैकेंसी। और सबसे कम जो मैंने देखा है वो है उत्तराखंड में, जो कि है बारह वैकेंसी। तो ठीक है गाइस, लगभग इसी के अकॉर्डिंग मतलब सबका अपना अपना रेशियो है, तो आप चाहेंगे नोटिफिकेशन दे दूंगा तो आप उसको अंदर जाके प्रॉपरली देख सकते हैं। ठीक है गाइस, अब बात करते हैं नेक्स्ट, बात करते हैं नेक्स्ट इसके एवरी मतलब जो भी फिजिकल रिक्वायरमेंट के लिए, फिजिकल रिक्वायरमेंट के जैसे कि फिजिकल रिक्वायरमेंट ये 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 जो कोड है आप इनके अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। ठीक है, और जैसे कि मैनिपुलेशन एंड बाई फिंगरिंग, ठीक है, वॉकिंग, स्टैंडिंग, सिटिंग, ठीक है, और कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए। आर डब्ल्यू का मतलब reading and writing, S C का मतलब है सीइंग, मतलब इसमें कोई भी डिसेबिलिटी नहीं चाहिए, है ना, used for the physical requirement, ये सब चीज़ इनको चाहिए। ठीक है, बस अब बात करते हैं नेक्स्ट इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखो, बैचलर डिग्री चाहिए आपको, must closing, must closing date. ठीक है, क्लोजिंग डेट का मतलब आपकी लास्ट डेट जो अप्लाई है फॉर्म भरने की सत्ताईस अप्रैल, उस सॉरी छब्बीस अप्रैल, उससे पहले आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। ठीक है, टाइपिंग स्पीड आपकी चाहिए पैंतीस word per minute in English, ठीक है, और तीस word per minute in Hindi, ठीक है। अब बात करते हैं इसमें जो ब्रैकेट में इन्होंने लिखा है डिप्रेशन पर आवर, ठीक है, इसके बारे में मुझे थोड़ी जानकारी नहीं है तो आप इसको प्लीज़ सर्च कर लीजिएगा। और ठीक है, डाटा एंट्री वर्क जो है ना टाइम अलाउड वो टेन मिनट का है, ठीक है। दोस अवेटिंग रिजल्ट, देखो अवेटिंग रिजल्ट और it should not be apply, तो जिनका भी रिजल्ट अभी रुका हुआ है या किसी कारणवश आया नहीं है, छब्बीस तारीख से पहले मेरी मेरी बात माने तो केवल फॉर्म भर के रख लें और लास्ट डेट से पहले उस जैसे ही आ, आ जाए, वो एक दिन पहले आ जाए, उसी दिन आए, छब्बीस तारीख को भी आए, है ना, तो उसको सेंड कर दें। और फिर नहीं तो मैं आपको एक ट्रिक और बताऊँगा, ठीक है। प्लीज़ वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मैं बाद में इसके लिए वीडियो बनाऊँगा। रजिस्टर्ड यूनिवर्सिटी एंड, ठीक है, और ठीक है रजिस्ट्रेशन वगैरह, चलिए वो तो चलो यह सब रजिस्ट्रेशन यूनिवर्सिटी वगैरह सही है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं आपकी एज की। एज इसमें क्या मांगा है, अठारह से लेकर सत्ताईस के बीच में। Closing date on the application with the age relaxation as per the application, ठीक है। लास्ट डेट आपकी सत्ताईस, मतलब सत्ताईस साल के आप होने चाहिए लास्ट डेट से, मतलब छब्बीस तारीख तक, ठीक है। और फिर जैसे कि आपको एज रिलैक्सेशन वगैरह है ना, तो वो भी चीज़ जो है, जैसे कि एस सी एस टी के लिए पाँच साल है, O B C N C L के लिए तीन साल है, ठीक है। और जैसे कि जनरल के लिए लगभग ये जो एक्स सर्विस मैन है, ठीक है, उनके उनके लिए रहती है forty years in the according relaxable for the government servant. देखो लिखा ना, relaxable for the government servant, जो भी गवर्नमेंट है उनकी फोर्टी ईयर्स के लिए, ठीक है। जनरल के लिए, ठीक है, एस सी एस टी के लिए forty five and N C L के लिए फोर्टी थ्री है, ठीक है। बस इसी तरीके से है, कोई ज़्यादा चेंज वैसे नहीं है। बात करते हैं नेक्स्ट, बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। सिलेक्शन प्रोसीजर में जैसे मैंने आपको बताया था कि दो स्टेजेस होंगी, है ना, फेज सॉरी दो फेज होंगे, phase one and phase two examination, ठीक है। अब आपको क्या करना है, फेज़ वन में जो भी आएगा, जो आपका आएगा, तो मैं थोड़ा सा एक जनरल सा आपको रिव्यू बता देता हूँ, ठीक है। जनरल एप्टीट्यूड आएगा, ठीक है, तीस क्वेश्चन आएंगे एक सौ बीस मार्क्स के, मतलब एक क्वेश्चन होगा चार मार्क्स का, ठीक है। दो घंटे ढाई घंटे का आपका पेपर होगा, ठीक है, आ, हाँ ढाई घंटे का पेपर होगा, ठीक है। और कुल छः सौ मार्क्स का पेपर आएंगे और डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, तीस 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 क्वेश्चन आएंगे जनरल नॉलेज में, जनरल एप्टीट्यूड में एंड मैथ में, क्वालिटी एप्टीट्यूड में। और पचास क्वेश्चन आएंगे जनरल इंग्लिश विद कॉम्पेरेशन आएगा, ठीक है, मतलब पूरा पैराग्राफ वगैरह दिया जाए, कॉम्पेरेशन मतलब, ठीक है। और कंप्यूटर लिटरेसी के दस दस क्वेश्चन आएंगे, दस क्वेश्चन मतलब चालीस नंबर के, एक क्वेश्चन चार नंबर का है ना। तो बस each question carry four marks. अब इसमें जैसे कि निगेटिव मार्किंग है या नहीं, one fourth of negative marking, मतलब एक सही क्वेश्चन पे आपको चार मार्क्स मिलेंगे और गलत करने पे एक मार्क कटेगा, ठीक है, <clears throat> ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट तो मैंने इसकी आपको जो पैरामीटर से बता ही दिए थे कि पैंतीस इंग्लिश में है और तीस हिंदी में, ठीक है। और डाटा एंट्री के लिए आपको दस मिनट मिलेगा। The candidate short listed on the skill will have to appear for a skill test, ठीक है। उनको जैसे कि स्किल टेस्ट पे आधारित किया जाएगा, सिंपल सी बात है। और जैसे कि qualify the computer skill test, the computer skill test will be qualifying in nature, mark obtain will not be recount for the merit ranking. ये जो आपका जो कंप्यूटर टेस्ट होगा ना, ये दोनों जो डाटा एंट्री वाले और फिर जो स्पीड टेस्ट, स्पीड टेस्ट, ये जो ये पूरा एक ही टेस्ट है फेज़ टू, वो आपका केवल क्वालिफाइंग नेचर का है, आपको उसके मार्क्स आपकी मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ेंगे। आप क्वालिफाइंग हैं, that could be entry और नॉट, ठीक है। क्वालिफाइंग मार्क्स, ठीक है, the qualifying marks in phase one mains will be decided as the discretion and the E P F O. ठीक है, जो फेज़ वन में जो भी आपके मार्क्स आएंगे, है ना, वो आपके क्वालिफाइंग होंगे, उसी के अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन होगा। और जो फेज़ टू का होगा वो वो केवल क्वालिफाइंग नेचर का होगा, तो उसमें आपको उसमें आपको ये नहीं है कि आपके ज़्यादा मार्क्स आएंगे तो वो कैलकुलेट होगा, तो उससे कोई कैलकुलेट नहीं होगा। Cut off are applied in two stages on the score in individual test and the total score. ठीक है, अब जैसे कि कि if the examination is held in more than one session, है ना, the process of moderation will be ensure fairness. ठीक है, सिंपल सी बात है यार, एक से अधिक सेशन में अगर कोई एग्जामिनेशन होगा तो उसमें नॉर्मलाइजेशन का होगा, तो अप डाउन आएगा रिजल्ट में, तो वो चीज़ अलग है। तो बस वीडियो में बस इतना ही, आपको मतलब मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी। अगर कोई चीज़ छूट गई तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं उसको बता दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी के साथ EPFO की एक और वैकेंसी निकली हुई है तो उसके बारे में discuss करता हूँ स्टेनोग्राफर की। जय हिंद।